प्रिथ्वी हमारा घर जो हमारे रहने के लिए सबसे बहतर है यह भ्रह्मान का सबसे अनुखग रहे जहां पर हमें सा कुछ न कुछ विचित्र घरता रहता है आज हम आपके साथ हमारे अद्बुद्ग्र प्रिथ्वी के बारे में बात करेंगे तो आप हमारे साथ अंतग ब क्या आपको पता है जब हमारी प्रिथ्वी का जन्म हुआ था आज से लगबग बासा करोर साल पहले तो हमारी प्रिथ्वी पर उस वक्त सिर्फ 21.9 घंटे हुआ करते थे चांदर सूरच के गृत्वा कर्शन बल से बन होने वाली ओसियन टाइट से हर सौ साल में प्रिथ्वी के एक दिन के समय में 1.7 मिली सेकंड और जुड़ जाते हैं लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि प्रिथ्वी पर दिन बढ़ रहे हैं बलकि कुछ नैचुरल घटना ऐसी भी हैं जिनके कारण समय में गिरावट भी आई हैं जैसे 2011 में जापा नियुकम्प ने हमारी प्रिथ्वी 1.8 मिली सेकंड पीछे कर दिया था हम सबी ने इस गुल में पढ़ा है कि प्रिथ्वी स्पेरिकल है यानि गोल है लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है वास्तब में हमारी प्रिथ्वी गोल नहीं है बलकि यह बलजियर है यानि नौर्थ और सौथ पोल पर यह चप्टी है और बीच में चोड़ी है जैसे कि आप tradis to besis में देख सकते हैं लेकिन इसके बावजू रित्वी आमें परफेक्ट डिखती है क्योंकि अपने आक्सीस पे घुमते हुई रित्वी अपने सरफेस को बाहर की तरफ पुश्च करती है जिस कारण प्रिथवी हमें गोल आकार की दिखती है क्या आपको मालूम है कि प्रिथवी पे एक ऐसे जगह भी मौझूद है जो बाकी जगहों से अलग है यहां की ग्रैविटेशनल फोर्स 0.005% कम है जिस कारण 2009 में विज्ञानिकों ने रिसर्च की और इस रिसर्च के लिए एक सेटलाइट को स्पेस में लॉंच किया गया सेटलाइट दौरह भीजी के तस्वीरों से इसे खोच पाना मुम्किन हुआ अब हम जिस चीज के बारे में बात करेंगी आप मैंसे हर कोई की जानता है जी हां हम बात कर रहे हैं बर्मूडा ट्राइंगल की बर्मूडा ट्राइंगल नौर्थ एक्ट्राइट्मिक उसियन में मौजूद है ऐसा कहा जाता है कि यहां से बचकर कोई भी शीप और एर प्लेन नहीं जा सकते क्योंकि समंदर यहां आने वाली हर चीज को निगल लेता है लेकिन साइंटिस्ट का कहना है यह एक साइंटिफिक फिनोमिना है जिससे आस्मान में ऐसे क्लाउड बनते हैं जो 270 किलोमीटर पर हार राली डिस्ट्रॉम पैदा करते हैं और जिस कारण पानी में 50 फीट तक लंबी लेहरे भी उटती हैं इस कारण जो जहा पासे बुजरते हैं वो गायब हो जाते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के शाद शेयर ज़रूर करेंगा